हेलो एवरीवन, मेरा नाम जसवंत है। Welcome to Eklavya study point. आज स्टार्ट कर रहे हैं class 9th का SST का SAMPLE PAPER। जब इस SAMPLE PAPER को जो मैं रीड कर रहा था तो मुझे लगा ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, तो इसको थोड़ा सा मैं आपको सॉल्व करके बता देता हूँ किस तरीके से सॉल्व करना है। जो MCQ क्वेश्चंस हैं उनको तो मैं आपको साथ साथ बताते ही चलूँगा, जो थोड़े बड़े आंसर्स हैं उनको किस तरीके से अटैम्प्ट करना है उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पर बताते चलूँगा। 3 घंटे का आपके पास टाइम होगा, 80 नंबर का आपका ये पेपर होगा, हिंदी और इंग्लिश दोनों में आपको ये मिलेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आ जाता है आपके सामने, इसमें पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पादन का कारक नहीं है, ठीक है। ये क्वेश्चन थोड़ा ट्रिकी है तो ध्यान से समझिए कि उत्पादन का कारक कौन सा नहीं है। आप जानते हो भूमि हो, चाहे श्रम हो, चाहे पूंजी हो, ये सारे के सारे उत्पादन के कारक हैं, ठीक है। ये तीनों के तीनों उत्पादक के कारक हैं। अब इसमें से पूछा जा रहा है कौन सा वाला नहीं है। देखो ये तीनों तो है ही, अब आपके पास कोई और ऑप्शन बचता नहीं तो आप चूज करोगे डी, उपयुक्त में से कोई नहीं। बट ये तीनों के तीनों जो कारक हैं वो करेक्ट ऑप्शन में आते हैं आपके पास, ठीक है। इसी तरीके से इंग्लिश में भी पूछा जा रहा है कि which among the following is not a factor of production, इनमें से कौन सा प्रोडक्शन में सहायता नहीं करता है। तो आपको याद रखना है कि लैंड भी है, लेबर भी है, कैपिटल भी है, वो तीनों के तीनों ही प्रोडक्शन में काम करते हैं, ठीक है। अब पूछा जा रहा है इनमें से कौन सा वाला नहीं करता है, तो नन ऑफ द अबव पे आप जाएँगे, ठीक है। None of the above is in correct option यहाँ पर, इनमें से कौन सा नहीं है, तीनों के तीनों हैं, ठीक है। अब इसमें पूछा जा रहा है my friend hails from country that does not share the land boundary. इसमें सिंपली से ये पूछा जा रहा है भारत के साथ ऐसा कौन सा देश है जो बॉर्डर शेयर नहीं करता है। तो हमें पता लगता है भूटान शेयर करता है बॉर्डर, बांग्लादेश करता है और नेपाल करता है। तो बचा कौन सा आपका, तजाकिस्तान। तजाकिस्तान आपके साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता, तो ऑप्शन कौन सा आएगा आपके यहाँ पर, बी आ जाएगा, ठीक। अब आता है आपका निम्नलिखित में से भारतीय संविधान सभा के सदस्य नहीं थे, तो आपको पता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सदस्य थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जयपाल सिंह, ये तीनों के तीनों सदस्य थे। वहीं पर महात्मा गांधी इसके सदस्य नहीं थे, तो हम डी को यहाँ पर चुनने वाले हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आता है, ये इंग्लिश में आता है कि which of the following is not a member of the constituent assembly, तो आप बता सकते हो Mahatma Gandhi is not a member of the constituent assembly, ठीक। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं अब हम। क्वेश्चन नंबर फोर में पूछा है गलत मिलान है कोई, ठीक है ना, शासक दे रखे हैं और नाम दे रखे हैं, इसमें से कोई ऐसा जो शासक नहीं है, तो यहाँ पे आता है आपके पास सी, जॉन लॉक। ये क्या थे, एक फिलोसफर थे, कोई शासक नहीं थे। बाकी सारे के सारे, चाहे रोबेस्पियर हो, चाहे नेपोलियन हो, चाहे लुई सिक्सटीन हो, ये सारे के सारे क्या थे, राजा थे और शासक थे। वहीं पे जॉन लॉक एक फिलोसफर थे, वो राजा नहीं थे, शासक नहीं थे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप क्या कौन सा चूज करेंगे, जॉन लॉक को टिक करने वाले हैं यहाँ पर भी, ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन आपका जॉन ल्यूक है, ठीक है। अब आता है आपके पास यहाँ पर मतलब सत्रह सौ चौरानवे तक फ्रांस की मुद्रा क्या थी, मतलब सत्रह सौ चौरानवे में फ्रांस की मुद्रा क्या थी आपको पता है, डॉलर अमेरिका के, टका बांग्लादेश की है, रुपया इंडिया की है, ठीक है। ये सारी अलग अलग कंट्रीज़ की, तो बचा कौन सा, लिब्रे। तो लिब्रे कहाँ की होगी, लिब्रे आपकी हो जाएगी फ्रांस की उस समय मुद्रा थी, ठीक। तो A is an correct option हमारे पास, ठीक है। लिब्रे क्या है आपके पास, करेक्ट ऑप्शन के रूप में यहाँ पे उभर कर आ रहा है, ए ऑप्शन चुनेंगे आप यहाँ पर। अब सिक्स क्वेश्चन में पूछा जा रहा है टाइल एक्चुअली में क्या है, टाइल क्या है। तो टाइल से आप क्या समझते हो, तो आपको पता होना चाहिए सीधे राज्य को अदा किया गया कर, यानी कि सीधा गवर्नमेंट को दिया गया कर, स्टेट को दिया गया कर क्या कहलाता है, टाइल कहलाता है। तो आप कौन सा यहाँ पर चूज करने वाले, ए चूज करेंगे। The tax pay directly to the state, यानी जो स्टेट को, यानी जो गवर्नमेंट को आप टैक्स पे कर रहे हो उसको आप टाइल का नाम दे रहे हो, ठीक है। आप दूसरा दिखाई देता है आपके पास सातवां क्वेश्चन। सातवां क्या है ना, इसमें विकल्प दे रखे हैं, थोड़ा इसको ध्यान से देखना होगा। ए बी सी डी करके हैं, तो लिखा हुआ नीचे दिए गए प्रश्न में दो यानी कि एक ए का और खा दे रखा है, ठीक है। इनको रीड करना है, कौन सा सही है कौन सा गलत है, इनकी स्टेटमेंट्स को रीड करके हमें बताना है, ठीक है। तो पहला मैं यहाँ पर रीड कर रहा हूँ कि अरुणाचल एवं गुजरात के समय में दो घंटे का अंतर है, तो नहीं है, अरुणाचल और गुजरात का जो टाइम है बिल्कुल सेम है, तो ये ऑप्शन गलत है। बट ये वाला ऑप्शन यहाँ पे ठीक है, भारत की मानक समय रेखा अट्ठासी बयासी डिग्री तीस है, ये एकदम करेक्ट है। तो आप जा सकते हो कौन से वाले के पास, डी। संकल्पना सा गलत है परंतु का सही है, ठीक है, सा गलत है और का सही है, तो किसके ऊपर जाओगे आप, डी के ऊपर जाओगे। तो सारे के सारे ऑप्शंस आपको रीड करने हैं, उसके बाद करेक्ट ऑप्शन को आपको चूज कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। तो पहला वाला गलत है, दूसरा सही है, तो हम किसके ऊपर गए थे, हम यहाँ पर डी चूज किया था। ए इनकरेक्ट है but R is in correct option, ठीक है, तो डी को हमने चूज किया यहाँ पर, ठीक है। अब इनमें से कौन सा तर्क लोकतंत्र के पक्ष में है, मतलब इसमें से कौन सा तर्क लोकतंत्र के पक्ष में है। जैसे कि देखो लोकतंत्र में लोग खुद को स्वतंत्र महसूस करते हैं, सही बात है। बी में बोला लोकतंत्र व्यवस्था दूसरों की तुलना में टकराव को ज़्यादा अच्छे से सुलझा सकती है, बिल्कुल सही है। तो देखने को मिल रहा है पहला भी सही है दूसरा भी सही है, तो सी भी सही होगा। तो हम यहाँ पर डी ऑप्शन को चूज करेंगे, उपयुक्त सभी क्या आएंगे यहाँ पर आपका उपयुक्त सभी आएगा। क्वेश्चन नंबर एट का ऑप्शन डी करेक्ट ऑप्शन है आपका, ठीक है। अब फिर आता है आपके पास, इसमें भी इंग्लिश वाले में भी आप क्या चूज़ करेंगे, ऑल ऑफ अबव, मतलब सारे की सारी डेमोक्रेसी से रिलेटेड सभी के सभी स्टेटमेंट करेक्ट हैं। लोगों के पास स्वतंत्रता भी होती है, बेहतर तरीके से क्या कर सकते हो, जो आपके झगड़े हैं कॉन्फ्लिक्ट का आप रिजॉल्व कर सकते हो। और क्या होती है, जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है वो ज़्यादा अकाउंटेबल होती है। अकाउंटेबल का मतलब है ज़्यादा आपके ऊपर ध्यान देती है, क्योंकि चुनते आप उसको हो, ठीक है। सरकार को कौन चुन रहा है, आम आदमी चुन रहा है, इस वजह से। अब एक और क्वेश्चन आता है नीचे उसी तरीके का है, इसमें भी कुछ दे रखा है, हमें रीड करेंगे। सर जिन देशों के पास संविधान है वे देश लोकतंत्र हो, यह जरूरी नहीं है, ठीक है। ये बात सच है कि जिसके पास संविधान है वो लोकतंत्र हो, ये बात ठीक नहीं है, ठीक है। तो ये सत्य स्टेटमेंट है। संविधान सिर्फ शासन की पद्धति के विषय में जानकारी देता है कि किस तरीके से शासन किया जाएगा उसके बारे में जानकारी देता है, ये भी एकदम सही है। तो ऑप्शन ए को चूज़ करेंगे अपने यहाँ पर, option A is in correct option, ठीक है। एक विकल्प को चूज़ कर लेंगे यहाँ पर। अब दूसरा दिखाई देता है सेम इसका इंग्लिश में है तो इसमें भी हम ए चूज़ करेंगे, यानी कि ऑप्शन ए इज करेक्ट। अब दूसरा तरफ चलते हैं कि अठारहवीं शताब्दी में फ्रांस का समाज कितने स्टेट में बटा हुआ था। अठारहवीं शताब्दी में तीन भागों में बटा हुआ था, ठीक है, तीन भागों में बटा हुआ था, थ्री स्टेट में, नोबेलिटी, क्लर्जी और कॉमन पीपल्स के बीच में ये बटा हुआ था, ठीक है। अब ग्यारहवें प्रश्न में भी उसी तरीके का है कि उसके कारण दे रखे हैं और तथ्य दे रखे हैं, उनको समझ के हमें करना है। उसी तरीके का प्रश्न है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है कि गांव में मौसमी बेरोजगारी बहुता, बहुतायत मतलब ज़्यादा पाई जाती है, ये ठीक है, स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है। और कृषि पर आश्रित होने के कारण कई लोगों को कई माह बेरोजगार बैठना पड़ता है, ये भी एकदम एकदम स्टेटमेंट सही है। तो ऑप्शन ए को चूज़ करो यहाँ पर, ऑप्शन ए बिल्कुल सही है आपका यहाँ पर, ठीक। यहाँ पे भी ऑप्शन ए को चूज़ करो, एग्रीकल्चर में आपका अनएम्प्लॉयमेंट देखने को मिलता है, ठीक है, ये भी एकदम सत्य है। आप दूसरा देखने को मिलता है निम्नलिखित में से किस कानून के द्वारा भारत सरकार ने दो हज़ार पाँच में ग्रामीण क्षेत्रों में सौ दिन के रोजगार की सुनिश्चित किया, मतलब सौ दिन तक सभी गरीब व्यक्ति को रोजगार दिया जाएगा सरकार की तरफ से। तो आपका ये ऑप्शन सी आएगा, मनरेगा, यानी महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, यानी कि मनरेगा के तहत इसको लागू किया गया था, ठीक है, मनरेगा के तहत, ठीक है, बात समझ आ रही है आपको। अब दूसरा आता है आपका which of the following is act was in pass by the government in India ninety five, मतलब कौन से एक्ट को पास किया गया था, ठीक है, वही है Mahatma Gandhi national rural development guarantee, ये भी एकदम सत्य है, ठीक है, इस वाले को हम चूज यहाँ पर कर रहे हैं, ठीक है। आप देखने को मिल रहा है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए, जो रिक्त स्थान है उसके हमें पूर्ति करनी है। पालमपुर की प्रमुख आर्थिक क्रिया क्या थी, तो आपको पता होगा एग्रीकल्चर यानी कृषि यानी कि फार्मिंग, ठीक है, यहाँ पे भी आप एग्रीकल्चर लिख सकते हो चाहे फार्मिंग लिख सकते हो, यहाँ पे आप कुछ भी लिख सकते हो, कृषि, ठीक है, इंग्लिश हिंदी हो गया, थोड़ा ध्यान रखिए, ठीक है। अब दूसरा आ जाता है आपका कि रेखाएं तथ्यों को सही कर, मतलब जो इसमें लिखा हुआ है इसको आपको सत्य करना है कि the book of the spirit of the laws किसने लिखी है, ये रूसो द्वारा नहीं लिखी गई है, आपको याद रखना है, ये तो थोड़ा फैक्चुअल क्वेश्चन है, याद रखना पड़ेगा। ये माउंटेस्क्यू द्वारा लिखी गई है, किसके द्वारा लिखी गई है, ये माउंटेस्क्यू के द्वारा लिखी गई है। पंद्रह क्वेश्चन आपके सामने आता है कि इसमें कुछ दे रखा है, जैसे कि लिखा है एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज़्यादा फसलों की पैदावार करने को बहुतायत फसल प्रणाली कहते हैं, ठीक है, मतलब एक भूमि पर ज़्यादा से ज़्यादा फसल उगाना क्या कहलाता है, to grow more than one crop on a piece of land, मतलब एक पीस ऑफ लैंड पर ज़्यादा से ज़्यादा क्रॉप्स उगाना क्या कहलाता है, मल्टीपल क्रॉपिंग कहलाता है, बिल्कुल सत्य है, ठीक है। तो इसमें भी आपका ट्रू आएगा, ये भी ट्रू आएगा, हिंदी और इंग्लिश में है, दोनों में आपको ट्रू कर देना है कि मल्टीपल क्रॉपिंग ही वो है जिसकी वजह से आपको क्या करना पड़ता है, ज़्यादा से ज़्यादा आप क्रॉप उगा सकते हो एक पीस ऑफ लैंड पर, ठीक है। जल्दी जल्दी आ रहे हैं हम, सिक्सटीन क्वेश्चन के ऊपर आ चुके हैं हम।
सिक्सटीन क्वेश्चन में बोल रहा है दिनेश दिल्ली में एक दिहाड़ी मजदूर है, ठीक है, वह प्रत्येक दिन कितना कमाता है, डेढ़ सौ रुपये कमाता है, जबकि प्रचलित दैनिक मजदूरी उसकी आय से कम है, ठीक है। मतलब जो उसकी आय है, मतलब डेढ़ सौ रुपये है उसकी आय, कमा रहा है इतना, पर जितना उसको कमाना चाहिए उससे कम है, मतलब कि पाँच सौ रुपये दिहाड़ी चल रही है आज के डेट में, वो कमा रहा है डेढ़ सौ रुपये। तो कहने का मतलब क्या है, इसको आप बेरोजगार की श्रेणी में डालेंगे। किसकी श्रेणी में डालेंगे? बेरोजगार की श्रेणी में डालेंगे। Dinesh work as a daily wages labour in Delhi, he earns 150 per day, whereas the going wages are more than his daily earning. जितना वो कमाता है उससे वेजेस आजकल ज़्यादा चल रही हैं, तो इसको अनएम्प्लॉयमेंट की श्रेणी में यानी कि बेरोजगार की श्रेणी में डाला जाएगा, क्योंकि ये अपने खर्चों को पूरा नहीं कर पा रहा है। ठीक, अब सत्रहवें क्वेश्चन पे हम आ चुके हैं। सत्रहवें क्वेश्चन में बोल रहा है निम्नलिखित जानकारी को पढ़िए और उसके लिए परिभाषित शब्द लिखिए। ठीक है, अब क्या all, all of us should behave as if we are the member of the same family, मतलब एक ही फैमिली के मेंबर्स अब हम हैं तो किस तरीके का बिहेवियर होगा। No one should treat as a fellow citizen as an inferior, कोई भी आपको एक तरीके से बाहर का नहीं मार गया, कोई आपसे इन्फीरियर नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, इक्वालिटी देखने को मिलेगी। वहाँ पर क्या देखने को मिलेगी आपको, इक्वालिटी देखने को मिलेगी, और एक तरीके से आपको इक्वालिटी के साथ साथ भेदभाव वहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि एक ही फैमिली के मेंबर के साथ ऐसा नहीं होता है। ठीक है, अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है कि रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। Dash leader military coup in Pakistan October 1999, यानी कि 1999 में आर्मी ने तख्ता पलट किया था पाकिस्तान में। वो होता रहता है पाकिस्तान में, जनरली क्या होता है वहाँ पर जो आर्मी होती है उसकी चलती है वहाँ पर, ठीक है, तो तख्ता पलट वो कर देती है। तो 1999 में का पूछा जा रहा है कि किसने तख्ता पलट वहाँ पर किया था, तो आपको पता होना चाहिए परवेज़ मुशर्रफ नाम है उनके एक आर्मी जनरल का, उन्होंने क्या किया था, नवाज शरीफ की सरकार गिराकर शासन वहाँ पर कब्जा लिया था। तो याद रखना है परवेज मुशर्रफ इसका करेक्ट आंसर होगा। शॉर्ट फॉर्म लिख देता हूँ, Pervez Musharraf is an correct answer यहाँ पर। ठीक है, <coughs> अब आते हैं अपने 19 पर। 19 में बोला जा रहा है कि देखो Mahima is an Malabar coast, यानी क्या महिमा एक लड़की है जो मालाबार कोस्ट पर है। She is little bit confuse, वो थोड़ी सी कंफ्यूज है अबाउट वेदर, वेदर के बारे में जानकारी लेने में अक्षम है। She is on the eastern coastal plain और western coastal plain of India, उसको नहीं पता कि किस तरीके का वेदर है यहाँ पर, ठीक है ना। तो वो ज-, ये कंफ्यूज है कि वो कौन से प्लेन पर है, ठीक है। हम जानते हैं, मैं यहाँ पे ही बनाता हूँ आपका एक इंडिया का मैप, ठीक है। तो ये यहाँ पर इस वक्त यहाँ पर है, गोवा, ठीक है, केरला, ये तमिलनाडु के आसपास इस क्षेत्र में है ये। तो यहाँ का वेदर किस तरीके का है तो जनरली हम बता सकते हैं वो किस कहाँ पर है, ठीक है। वेदर मालाबार कोस्ट पर है वो, ठीक है। तो वेदर को देख के हम इसको ये बता सकते हैं वो किस, कहाँ पर है वो, ठीक है। तो बता सकते हैं वो कहाँ पर है, ठीक है। तो state which of the Indian coastal plain, तो कहाँ पर है वो, तमिलनाडु में हो सकती है, इवन वो कर-, केरला में हो सकती है, गोवा में हो सकती है, महाराष्ट्र में हो सकती है, तो इस कोस्ट पर वो है, ठीक है।
अब बीसवा क्वेश्चन क्या था? बीसवा क्वेश्चन भी काफ़ी आसान है, इसमें पूछा जा रहा है कि what do you understand by word equality, समानता सबसे आप क्या समझते हो? तो समानता होती है सभी लोगों को समान अधिकार प्राप्त होना और कानून के नज़र में सभी को क्या हो, समानता हो, उसको आप इक्वालिटी बोलते हो। जस्टिस क्या होता है? जुडिशियरी यानी कि कोर्ट तक सबकी पहुंच हो, ठीक है। इसका और में ये है कि जस्टिस क्या होता है? जस्टिस यानी कि न्याय की प्रक्रिया में सभी लोगों को समान अधिकार हों, चाहे वो अमीर हो चाहे गरीब हो, अभिनेता हो चाहे कोई बिजनेसमैन हो, कोई भी हो सकता है, उसको क्या जस्टिस एक समान रूप से मिलनी चाहिए। अब एक और क्वेश्चन पूछा गया है, why is human capital important, यानी मानव पूंजी क्यों इंपॉर्टेंट है। ये इक्कीसवां क्वेश्चन है हमारा, मानव पूंजी क्यों इंपॉर्टेंट है। तो मानव पूंजी बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि बड़ी से बड़ी टेक्नोलॉजी को इन्वेंट कौन करता है? ह्यूमन करते हैं। उसको कंट्रोल कौन करता है? ह्यूमन करते हैं। उसको कोऑर्डिनेट कौन करता है? ह्यूमन करते हैं। तो ह्यूमन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है ना। लेबर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंजीनियर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, डॉक्टर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ह्यूमन कैपिटल हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि सारी चीज़ों को रेगुलेट, कंट्रोल ह्यूमंस करते हैं, इन्वेंट ह्यूमंस करते हैं। अब क्वेश्चन नंबर किस पे आ चुके हैं अपन? ट्वेंटी टू पे आ चुके हैं। अब इसमें बोला है mention the expansion of the land boundary of India. इसमें बताना है आपको कि भारत की स्थल सीमा रेखा का विस्तार बताइए। देखिए भारत की जो सीमा रेखा है उसका विस्तार इस तरीके से, मान लीजिए यहाँ पे आपको समुद्र देखने को मिलेगा, ठीक है ना, यहाँ पे आपको गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया, गोवा हो गया, तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, इधर उड़ीसा हो गया, इन सब में आपको क्या देखने को मिलेगा, बंगाल हो गया, यहाँ पे आपको समुद्री तट देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको पहाड़ी क्षेत्र देखने को मिलेंगे, ठीक है, यहाँ पे आपको राजस्थान की तरफ रेगिस्तान देखने को मिलेगा, कश्मीर में आपको पहाड़ देखने को मिलते हैं साथ साथ, ठीक है ना। तो बहुत ही अलग प्रकार का, बहुत ही ज़्यादा डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगी पूरे के पूरे इंडियन कोस्टल रीजन का। और साथ साथ जो ऊपर का जो भाग है हमारा नॉर्थ साइड का, वहाँ पे भी आपको बहुत सी चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो बोल सकते हो कि काफ़ी आपको यहाँ पे क्या डाइवर्सिटी देखने को मिलेगी, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी किस पे आ गए, ट्वेंटी थ्री पे आ गए हम। अब ट्वेंटी थ्री में बोल रहे हैं write an argument against democracy. देखो डेमोक्रेसी के अगेंस्ट में आर्ग्यूमेंट करना थोड़ा मुश्किल होता है क्योंकि डेमोक्रेसी के अंदर ही लोगों के पास अधिकार होते हैं, ठीक है। डेमोक्रेसी के अंदर क्या होता है, लोगों के पास अधिकार होते हैं। अब इसके आर्ग्यूमेंट क्या दे सकते हो, देखो डेमोक्रेसी के अंदर सबके पास क्या होते हैं, संविधान, सब संवैधानिक रूप से क्या होते हैं, सबके पास अपने अधिकार होते हैं। अब उन अधिकारों की रक्षा कौन करता है, सरकार भी करती है। सरकार के साथ साथ जो आपके फंडामेंटल राइट्स हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, वो भी एक तरीके से आम इंसान की रक्षा करते हैं। अब क्या होता है, डेमोक्रेसी में जनरली आपको देखने को मिलेगा जो इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट हैं वो डिले होते हैं, क्योंकि ज़मीनें वगैरह एक्वायर जब आपको करनी पड़ती हैं तो सरकार क्या करती है, इनकी अनुमति लेती है लोगों की, ठीक है, एक्वायर करने के लिए। तो इसकी वजह से क्या होता है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट जब ज़मीन एक्वायर नहीं कर पा रहे हो, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट रुक रहे हैं, तो जो प्रोसेस होती है ग्रोथ की वो रुक जाती है। तो डेमोक्रेसी में जनरली ये भी देखने को मिलता है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी भी आ जाती है और साथ साथ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट भी रुकते हैं। आप डिफाइन करो टर्म अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है बेरोजगारी, और बेरोजगारी दो कारणों से आती है, जब लोग साक्षर नहीं होते हैं या फिर उनके पास कौशल यानी कि स्किल्स नहीं होती, तब अनएम्प्लॉयमेंट ज़्यादा आती है। और साथ साथ क्या होता है, जब सरकार की जो नीतियाँ काम नहीं करती हैं सही तरीके से, भ्रष्टाचार जब ज़्यादा होता है तभी बेरोजगारी बढ़ती है, ठीक है। अब आता है एक बार ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन, इसमें पूछा जा रहा है कि what do understand by the socialism, यानी समाजवाद क्या है। तो देखने को मिलेगा जो समाजवाद की जो जड़ें हैं आपको यूएसएसआर से जुड़ी हुई दिखाई देंगी। समाजवाद का मतलब होता है कि समाज के लोगों के लिए कार्य करना और जो इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ होती हैं वो भी सभी लोगों में बराबर हो, मतलब भेदभाव समाज में ना हो, ठीक है। और इसकी जड़ें आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगी, यूएसएसआर में देखने को मिलती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है कि name any one river of the Sindhu river system, ठीक है। तो इंडस बोल सकते हो, ठीक है, इंडस रिवर सिस्टम इसका एक एग्जाम्पल है, ठीक है। और which river system, which river system Narmada is a part of, मतलब कौन से रिवर का, तो इंडस रिवर का ही पार्ट है ये भी, ठीक है। और बहुत सी जैसे कि इसमें से नदियाँ भी आपकी निकलती हैं, वो भी आप याद रख सकते हो, जैसे तिब्बतियन रिवर वगैरह है वो भी यहीं से निकलती हैं। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स आता है, आप ट्वेंटी सेवन आता है, इसमें पूछा जा रहा है what do you understand by the democracy. The democracy क्या है? डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी का मतलब होता है लोकतंत्र, ठीक है। लोकतंत्र किस तरीके से काम करता है, तो लोकतंत्र में देखने को मिला लोगों के पास बहुत ज़्यादा अधिकार होते हैं, ठीक है, और वो एक तरीके से अपनी जो फीलिंग्स हैं, गवर्नमेंट को चूज़ करने का जो अधिकार है उसको अपने, अ, दूसरों के सामने रख सकते हैं। तो डेमोक्रेसी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है सभी लोगों के लिए, ठीक है, जो लोकतांत्रिक देश हैं। अब आता है आपका सेक्शन बी, ठीक है, सेक्शन बी पे आ चुके हैं अपन। अब सेक्शन बी में कुछ कुछ क्वेश्चन उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। सेक्शन, अ, बी में 28 क्वेश्चन है आपका, इसमें पूछा जा रहा है how was Stalin collectivisation programme implemented in the Soviet Socialist Republic, यानी रशिया की बात कर रहे हैं ये, किस तरीके से उन्होंने इंप्लीमेंट किया। तो देखने को मिलता है उन्होंने इंप्लीमेंटेशन की सबसे पहली प्रक्रिया ये अपनाई कि वो समाजवाद को प्रमोट कर रहे थे, यानी कि जो सोसाइटी में गल्फ है, यानी कि सोसाइटी में जो अमीर गरीब का, अ, जो गैप है उसको भरने की वो कोशिश यहाँ पर करते जा रहे थे, ठीक है। तो ये था पहला इनका। और दूसरा ये था कि जो सोसाइटी में चेंजेस हैं उनको किस तरीके से पॉजिटिव चेंजेस में बदला जाए, और ये उनका काम था कि जो गवर्नमेंट काम कर रही है उनके प्रति, तो लोगों का भरोसा जीतना भी था उनका एक तरीके से मेन मोटिव, तो उसके प्रति ये काम यहाँ पर करते हुए आपको दिखाई दे रहे थे, ठीक है। आप 29 क्वेश्चन पे आ चुके हैं। 29 क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि why does any country need an standard time. देखो स्टैंडर्ड टाइम जनरली होता है कि कन्फ्यूजन्स को ये दूर करता है। आप कोई बड़ी कंट्री है, ठीक है, उसके लिए तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि आपके डिफरेंट डिफरेंट टाइम जोन्स है, डिफरेंट डिफरेंट आपकी सिटीज़ है, उनमें किस तरीके का टाइम है, किस तरीके से आप करेंगे चेकआउट, ठीक है, उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है। अगर इंडिया की टर्म्स में बात की जाए तो आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे भी हम दो टाइम जोन्स को क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं, ठीक है। उनके बारे में लिखने को नहीं बताया, बट ये बता रखा है कि इंडिया के लिए इंपॉर्टेंस इसलिए कि ताकि हम कंफ्यूज ना हो और जनरली क्या कर सकें, अपने टाइम जोन्स को अच्छे से डिवाइड करके अपनी सिटीज़ के बारे में अच्छी जानकारी लेके रख सकें, ठीक है। ये था हमारा। अब दूसरा आता है आपके पास थर्टीएथ क्वेश्चन जो आपका है, उसमें पूछा जा रहा है कि, कि in a democracy the final decision making power must rest with those who elected the people, ठीक है। इसमें पूछ रहा है कि स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव, लोकतंत्र में अंतिम निर्णय लेने की शक्ति लोगों द्वारा चुने हुए प्रतिनिधियों के पास ही होनी चाहिए, कथन का विश्लेषण कीजिए। यानी कि देखो, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हो, यानी कि एमपी हो चाहे एमएलए हो, वो किसके द्वारा चुने जा रहे हैं, आपके लोगों द्वारा चुने जा रहे हैं, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे बात कर रहा हूँ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, इनके बारे में बात हम यहाँ पे कर रहे हैं। और ये किसके द्वारा चुने जा रहे हैं, पीपल्स के द्वारा, लोगों के द्वारा चुने जा रहे हैं, ठीक है। अब क्या है, जो मेन जो पावर होती है इन्हीं के पास होती है। देखो यहीं पे एग्जांपल अगर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का ले तो आपको दिखाई देगा जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं पार्लियामेंट के अंदर बैठते हैं, ठीक है, और ये बहुत बड़े पदों को क्या करते हैं, होल्ड भी करते हैं, ठीक है। कैबिनेट के अंदर बहुत बड़ी पावर होती है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, और ये लॉज को बनाने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो देखने को मिलता है ये अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी में भी काम करते हैं। तो देखने को यहाँ पे ये मिल जाता है कि जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो या फिर मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली हो, इनके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है। तो ये एनालाइज हमने यहाँ पर किया कि लोगों के द्वारा जो लो, लोगों के द्वारा जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट या मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली चुने जा रहे हैं, उनके पास बहुत ज़्यादा पावर होती है, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन इसमें पूछा जा रहा है, इसका और में दे रखा है, ठीक है, ये भी मैं बता देता हूँ किस तरीके का इसका आंसर आपको लिखना है, ठीक है। तो ध्यान से समझते जाओ क्या क्या पॉइंट्स होने चाहिए, आपको एक्स्ट्रा नहीं लिखना, जितना पूछा है उतना ही आपको यहाँ पर लिखना है। अब क्या है, free and fair election is necessary condition of a democracy, analyse the statement. देखो free and fair election is very important, ठीक है। अगर फ्री और फ्री और फेयर इलेक्शन नहीं होंगे तो सरकार, for example free and fair elections नहीं हो रहे हैं तो इसका मतलब क्या है, बहुत ज़्यादा धांधली हो रही है उनमें, और जो लोगों का विश्वास है सरकार के ऊपर से वो उठने लगेगा। तो आपको पता होगा इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का काम यही होता है कि निष्पक्ष चुनाव करवाना, चाहे वो प्रधानमंत्री का हो, चाहे वो चीफ मिनिस्टर का हो, किसी भी पद के लिए हो, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का जो बहुत बड़ा काम आपको यहाँ पर ये दिखाई देता है कि निष्पक्ष तरीके से चुनाव करवाना। और देखने को मिला है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है, निष्पक्ष चुनाव करवाना और डेमोक्रेसी को बचा कर रखना। अगर डेमोक्रेसी के अंदर चुनाव सही से नहीं हो रहे हैं, उनके अंदर धांधली हो रही है, तो आप बोल सकते हो यहाँ पर डेमोक्रेसी नहीं है या फिर ट्रू डेमोक्रेसी नहीं है। तो election commission of India is very important for democracy, ठीक है, डेमोक्रेसी को बचाने के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे काम कर रही है। अब थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन आता है आपके पास, ठीक है, थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाए what are the economic activities, ठीक है, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या होती है। पहला क्वेश्चन है, उससे जुड़ा हुआ दूसरा क्वेश्चन है, in how many parts are economic activity divided, और कितने पार्ट्स में इसको डिवाइड करते हैं, इसके एग्जांपल्स भी आपको देने हैं। तो देखो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ होती हैं जहाँ पर आप चेंजेस की बात करते हो, ठीक है। यहाँ पे आपका सर्विस सेक्टर भी आता है, आपका मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर भी आता है, डिफरेंट डिफरेंट जो आपके सेक्टर्स आते हैं उसमें लोग लगे होते हैं, ठीक है। सर्विस सेक्टर आता है, मैन्युफैक्चरिंग आता है, आपका एग्रीकल्चर आता है, ठीक है। इन सारे सेक्टर्स में लोग लगे हुए होते हैं। अब इन सारे सेक्टर्स में किस तरीके से आपको एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ को जनरेट करना, लोगों के पास ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट पहुँचे, वो आपकी इकोनॉमिकल एक्टिविटीज़ आती हैं। इसको आप क्या बोल सकते हो कि डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स में बटे होते हैं, जैसे कि आपका प्राइमरी सेक्टर हो गया, टर्सरी सेक्टर हो गया, ठीक है, इन इन सेक्टर्स में ये बटे होते हैं, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल्स हो गए, ठीक है। एक और बार समझा देता हूँ क्या है आपका ये। देखो, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का मतलब होता है कि काम इस तरीके से करना है कि लोगों के पास अपॉर्चुनिटीज़ हो, रोज़गार के साधन हो। इसमें आपका मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज आता है, एग्रीकल्चर इंडस्ट्रीज आता है, सर्विस इंडस्ट्रीज आता है, इस इस तरीके से इसमें काम होता है। सर्विस सेक्टर भी आपका आता है। अब दूसरा आता है आपका, ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन दे रखा है कि नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ क्या होती हैं। देखो, किसी ने शॉप खोल ली या फिर डेयरी फार्मिंग करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, तो ये क्या है आपकी नॉन फार्मिंग एक्टिविटीज़ में ही आ जाता है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी टू भी है हमारे पास, इसमें पूछा जा रहा है कि जो हिमालय है, ठीक है ना, वो भारत के लिए वरदान क्यों है, यानी कि बून है वो, यानी कि बून का मतलब क्या है, वरदान है, मतलब हिमालय वरदान क्यों है। तो हिमालय इसलिए वरदान है क्योंकि हिमालय की वजह से इंडिया का जो टेम्परेचर है वो बचा हुआ है। अदरवाइज़ क्या है, यहाँ से जो शीत लहर आती है वो पूरी की पूरी जो क्रॉप्स हो रही हैं आपके पंजाब में, हरियाणा में, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में, उसको डिस्ट्रॉय भी कर सकती थी। तो एक तरीके से जो आपकी क्रॉप्स उनको बचा रहा है हिमालय, यानी कि ठंडी हवा वहाँ पे नहीं आने दे रहा। और दूसरा ये भी है जो चाइना का जो इन्वेजन होता है, जनरली क्या करता है, चाइना का एक पॉलिसी रहा है कि दूसरों की ज़मीन को हत्याना, तो हिमालय एक तरीके से आपको उस चीज़ से भी यहाँ पर बचाते हैं। तो एक तरीके से बोल सकते हो जो हिमालय बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन आता है कि पेनिसुलर इंडिया, पेनिसुलर वो एरिया होता है जो पानी से घिरा हुआ होता है, ठीक है। और इसकी इंपॉर्टेंस क्या हो सकती है, देखो झीलें वगैरह हैं, ये सब किस चीज़ के एग्जाम्पल हैं। तो पानी से घिरा हुआ एरिया है वो आपका पेनिसुलर है। तो पेनिसुलर ये एक तरीके से वहाँ पे देखने को मिलता है कि पेनिसुलर एरिया को देखने के लिए बहुत ज़्यादा आपके टूरिस्ट वगैरह भी आते हैं, ठीक है। ये भी एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल हो सकता है। पेनिसुलर रीजन जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये भी एक कारण हो सकता है। और दूसरी तरफ आप नेक्स्ट क्वेश्चन पे चल रहे हैं, थर्टी थ्री क्वेश्चन आ चुका है हमारे पास। थर्टी थ्री क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि what are the major challenges before Indian constitution assembly and how did they face them. देखो जो आपकी जो प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में डिस्कस यहाँ पे कर रहे हैं, जो संविधान सभा की चुनौतियाँ थी। संविधान सभा की क्या क्या चुनौती थी, तो पहली चुनौती आपकी ये आती है कि भारत एक से पाँच सौ से ऊपर रियासतों में बटा हुआ था, ठीक है, डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा थी। तो डाइवर्सिटी को समझते हुए लॉज को बनाना, उन लॉज को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करना है उसको बनाना, बहुत ज़्यादा धर्म को मानने वाले लोग हैं, बहुत ज़्यादा भाषाओं को मानने वाले लोग हैं, और अलग अलग राजाओं के द्वारा वो शासित किए गए थे, सबके माइंडसेट को समझना और उनके हिसाब से कानून बनाना ये थोड़ा मुश्किल था। पहली चुनौती ये आती है। दूसरी चुनौती ये आती है कि जब संविधान सभा का गठन हुआ, एक तरीके से जब वो एक तरीके से काम करने स्टार्ट करा उसने, तभी भारत का विभाजन होता है, यानी पाकिस्तान बनता है। तो एक तरीके से पूरा का पूरा सिस्टम क्या हो गया, डगमगा गया, हिल गया। तो उसके बाद दोबारा से काम करना, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली के जो मेंबर्स हैं वो कम हो गए थे।
अब उसके बाद क्या है, दो कारण निकल के आते हैं। पहला ये कि बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी थी और भारत का विभाजन हो गया था, तो ये बहुत दो मुख्य कारण है जिसकी वजह से आपका ये निकल के आ रहा है, ठीक है। तो thirty third question, thirty three question भी हमारा हो गया कि क्या क्या मेजर चैलेंजेस थे। पहला ये कि देश का विभाजन हो गया था, दूसरा ये डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है, और सबके लिए लॉज को बनाना मुश्किल हो रहा था। अब थर्टी फोर्थ क्वेश्चन पे अपन आ गए यहाँ पर। अब इसमें पूछा जा रहा है कि जो शिक्षित बेरोजगारी है उसको किस तरीके से कम किया जा सकता है, किस तरीके से सुधारा जा सकता है, ठीक है। Suggest some major some measures of reform to education to mitigate the problems, ठीक है ना। जो पढ़े लिखे लोग हैं उनको बेरोजगारी का सामना क्यों करना पड़ रहा है, उसको किस तरीके से रोका जा सकता है। देखो पढ़े लिखे लोगों का मतलब है जिन्होंने डिग्री ले रखी है, नॉलेज नहीं है या फिर स्किल नहीं है, वो बेरोजगार हैं। तो इसलिए हम क्या कर सकते हैं, पहला काम कर सकते हैं वोकेशनल कोर्स, कोर्सेज को लॉन्च कर सकते हो, ट्रेनिंग उनको दे सकते हो। स्किल इंडिया एक ऐसा प्रोग्राम है जिसके थ्रू लोगों को स्किल दी जा रही है, ठीक है। तो ये सारे बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल आपके पास निकल के आते हैं जिससे आप क्या कर सकते हो, शिक्षित बेरोजगारी को कम कर सकते हो। पहले आपको स्किल देना है, एजुकेशन देना है और उनको ट्रेनिंग देनी है, वोकेशनल कोर्सेज को लॉन्च करना है। स्किल इंडिया एक प्रोग्राम है भारत सरकार का, उसके थ्रू भी हम इस चीज़ को, प्रॉब्लम को सॉल्व कर रहे हैं। तो ये चार पांच यहाँ पे आप पॉइंट्स लिखेंगे तो आपको पूरे नंबर मिलेंगे। अब आता है आपके पास फिफ्थ, थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन, ठीक है। ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसको ध्यान से देखो कि इसमें पूछा कि फ्रांसीसी क्रांति से निकले विचारों का उल्लेख करना है, मतलब फ्रांसीसी क्रांति से हम क्या सीख सकते हैं। देखो फ्रांस की क्रांति से सीखने का हमें पहली चीज़ मिलती है कि अपने अधिकारों के लिए लड़ना, ठीक है। फ्रांस में क्या थी, मोनार्की थी, यानी राजा का शासन देखने को आपको मिलता है, और राजा कैसी लाइफ जी रहा है, बहुत ही लेविश, बहुत ही बढ़िया लाइफ जी रहा है, और जितना भी टैक्स कलेक्शन होता है उसको किस में खर्च कर देता है, वॉर में खर्च कर देता है। टैक्स में जो क-, जो टैक्स कलेक्शन होता है उसको वॉर में खर्च कर देता है, और जो लोग होते हैं उनके वो बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे होते हैं। जो बेसिक नेसेसिटीज़ है, फूड है, क्लोथिंग है, अ, अच्छा इन्वायरमेंट है, उसमें वो नहीं जी पा रहे हैं। तो पहली चीज़ आपको ये देखने को मिलती है फ्रांसीसी क्रांति से आप सीखेंगे कि अगर आपके अधिकारों का हनन हो रहा है उसके खिलाफ आप आगे जा सकते हो, ठीक है। और दूसरी चीज़ ये देखने को मिलती है कि महिलाओं ने भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा पार्टिसिपेशन किया है रिवॉल्ट्स में, तो फीमेल पार्टिसिपेशन दूसरी चीज़ आपको देखने को मिलती है। तीसरी चीज़ ये है कि अगर सोसाइटी को सभ्य बनाना है तो सभी को एक साथ मिलकर काम करना होगा, इवन वो फीमेल हो, मेल्स हो, और एजुकेटेड हो, अनएजुकेटेड हो, ये सारी चीज़ें आपको फ्रांस के रेवोल्यूशन से सीखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन था हमारा, mention the idea of the emerge from the French Revolution that proved be the idol for the world. तो यही एक तरीके से बहुत बड़ा आइडल बना था कि लोगों को अधिकारों के बारे में पता लगा कि उन, उनके लिए आपको लड़ना भी पड़ता है, ठीक है। अब क्या explain the social condition of the French Revolution of the seventeenth century. तो देखो सोशल कंडीशन तो ठीक नहीं थी। देखो अब किसी भी कंट्री की सोशल कंडीशन अगर ठीक होंगी तो वहाँ पर रिवॉल्ट क्यों होगा, नहीं होगा ना रिवॉल्ट। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, रिवॉल्ट हो रहा है। तो फीमेल्स को राइट नहीं थे, और जो आपका जो तीन वर्गों में विभाजित था, पहला आपका नोबेलिटी आता है, ठीक है, एक क्लर्जी आता है, एक कॉमन पीपल आता है, इनमें विभाजित था। तो सिर्फ और सिर्फ कॉमन पीपल टैक्स देते थे और उनके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स बढ़ाया जा रहा था, खाने पीने की चीज़ें बहुत ज़्यादा कम थीं। साथ साथ ये भी देखने को मिला है कि वहाँ वो वोट नहीं दे सकते थे, अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते थे। तो इस सब की वजह से क्या हुआ था, वहाँ पर रिवॉल्ट हुआ था। तो देखने को मिलता है कि सेवनटीन सेंचुरी में जो फ्रांस है वहाँ पर बहुत ज़्यादा रेवोल्यूशन हो रहा था और उनकी कंडीशंस ठीक नहीं थी, ठीक है। ये आता है हमारा। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं कि इसमें आ, कुछ कुछ पूछा गया है। <clears throat> यहाँ पे कर लेता हूँ, थोड़ा इंग्लिश में कर लिया मैंने, हाँ ये रहा। देखो national income include the value, देखो नेशनल इनकम के अंदर क्या क्या आता है। देखो नेशनल इनकम के अंदर सारी चीज़ें आती हैं। पहले क्या आती है आपके production of goods and services भी आ जाता है, सेकेंडरी सेक्टर भी आ जाता है, टर्शरी सेक्टर भी आ जाता है, सारे के सारे सेक्टर आते हैं नेशनल इनकम में तो, ठीक है। नेशनल इनकम में सारे के सारे फैक्टर्स आते हैं, तो मैं यहाँ पे डी चूज़ करूँगा, ठीक है, ये आपका डी आ जाएगा यहाँ पर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जाएगा under the which sector growing rice, यानी चावल किस में होगा, तो प्राइमरी सेक्टर, कृषि क्षेत्र यानी एग्रीकल्चर में होता है। अब कोरियर सर्विसेज किस चीज़ में आएंगी, अभी सेकेंडरी सर्विसेज में आएंगी कोरियर सर्विसेज। अब those activity which are perform for the pay of profit, जो प्रॉफिट को पे करने के लिए, मतलब आपको पैसा कमाना है तो मार्केट इकोनॉमीज आ जाएंगी वो, ठीक है, मार्केट एक्टिविटीज जिसमें पैसा कमाना है आपको, ठीक है। अब आता है growing of vegetables in a kitchen garden, मतलब खुद के लिए कमा रहे हो, मतलब बना रहे हो, तो क्या है ये, मार्केटिंग तो नहीं, नॉन मार्केटिंग एक्टिविटीज़ है भैया ये तो, नॉन मार्केटिंग एक्टिविटीज़, ठीक है। अब आगे चलते हैं, आगे थर्टी सेवन है, है ना, थर्टी सेवन में बोला गया है, ये भी इधर कर लेते हैं, अच्छा इधर कर लेता हूँ, हाँ ठीक है। Which of the following river are the tributary of Indus river, तो ये थोड़ा मैं रीड कर रखा है, तो ऑप्शन ए है इसका, जास्कर, ठीक है, ये जास्कर ही लिखा है ये, ठीक है, ये वाला ऑप्शन है इसका। अब which river join the Indus river in Kashmir region, तो कौन सी रिवर ज्वाइन करती है, तो कश्मीर रीजन में यही हुंजा रिवर है आपकी, ये हुंजा रिवर, ठीक है ना। इसको एक बार रीड आउट कर लेना, ठीक है ना, ये रीड आउट कर लिया है मैंने। वैसे हुंजा देखो यहाँ पे हुंजा लिखा भी है, ठीक है ना, हुंजा रिवर, ये देखो ये, ये, ये हुंजा रिवर, ये ठीक है ना, तो ये करेक्ट ऑप्शन होगा आपका यहाँ पर। थोड़ा सा एक बार नज़र मारोगे सारे आंसर वहीं पे सामने लिखे होते हैं, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट कुछ कुछ ट्रिकी होते हैं, उनको ध्यान से समझना है आपको। The river Indus originated from, कहाँ से निकलती है ये, तो आपको ये पता होगा जो इंडस रिवर, तो अब यहाँ पे फंस गए हम, अब रीड करेंगे अब यहाँ पर हम, ठीक है, अब रीड करेंगे कहाँ से निकलती है। The west in the enter India in Ladakh, ठीक है ना। The river Indus series in Tibet near the Mysore following west to the enter India in the Ladakh, enter Ladakh में होती है, कहाँ पर होती है, लद्दाख में, ठीक है। The river Indus originated from, Indus river कहाँ से ओरिजिनेट हो रही है, ओरिजिनेट हो रही है तिब्बत से, ओरिजिनेट आपकी तिब्बत से हो रही है, ठीक है, कहाँ से हो रही है, ऑप्शन ए तिब्बत से ओरिजिनेट हो रही है। अब क्या है, which of the following river is join the मैटकॉन्ट, ये ठीक है, ये कहाँ पर ज्वाइन करती है तो आपको पता होना चाहिए।
मिथानकोट, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा यहाँ पर ऑप्शन सेकंड और थर्ड। सेकंड और थर्ड कहाँ पर है? डी ऑप्शन आपका, यानी कि रावी और Chenab is an best example, तो डी ऑप्शन चूज यहाँ पर हम कर लेंगे अपना, ठीक है। अब एक और आता है आपका in which region does the river Indus enter, मतलब कौन सी एरिया से आती है, तो लद्दाख से एंटर करती है ये, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी था हमारा, ठीक है। अब नेक्स्ट आ जाता है हमारा, नेक्स्ट में है कि वर्ष 1985 में हरियाणा राज्य में किस राजनीतिक दल का शासन था? 1985 में किसका शासन था? तो आपको पता होगा 1985 में कांग्रेस सरकार का शासन वहाँ पर था, ठीक है। अब आता है लोकदल पार्टी की स्थापना किसने की? तो लोकदल पार्टी की स्थापना आपकी ये था Chaudhary Devilal, option B is correct option, ठीक है। चौधरी देवीलाल ने इसकी स्थापना कर दी थी भाई। और उन्नीस सौ सतासी में हरियाणा में किसकी किसकी थी? तो आपको पता होगा उन्नीस सौ सतासी में ये थी आपकी लोकदल पार्टी, ठीक है, लोकदल, लोकदल पार्टी। अब हरियाणा में न्याय युद्ध आंदोलन, ठीक है, न्याय युद्ध किसने कहा था? ये भी आपका चौधरी देवीलाल का था नारा। अब पूछा जाए उन्नीस सौ सतासी में हरियाणा में हुए विधानसभा के चुनाव के दौरान चौधरी देवीलाल के चुनावी वादे में किसानों के लिए क्या था? किसानों की कर्ज माफ़ी, छोटे व्यापारियों की कर्ज माफ़ी, बड़े उद्योगपतियों की कर्ज माफ़ी। तो यहाँ पे किसानों की कर्ज माफ़ी थी भाई साहब, किसानों की कर्ज माफ़ी थी। एक बार रीड आउट कर लेते हैं दोबारा से, किसानों की ही बारे में बात की थी उन्होंने। तो हरियाणा में उन्नीस सौ बयासी में कांग्रेस पार्टी की अगुवाई वाली सरकार थी, तब विपक्ष के नेता चौधरी देवीलाल ने न्याय युद्ध का नामक आंदोलन का नेतृत्व किया। आंदोलन नामक अपनी नई पार्टी का गठन किया। उनकी पार्टी ने चुनाव में कांग्रेस के खिलाफ अन्य विपक्षी दलों को मिलाकर एक मोर्चा बनाया। अपने चुनाव प्रचार में देवीलाल ने कहा कि अगर उनकी पार्टी चुनाव जीती तो वे किसानों और छोटे व्यापारियों के कर्ज माफ़ कर देंगे, यानी छोटे व्यापारियों और किसानों के कर्ज माफ़ करेंगे यहाँ पर। किसके? छोटे। तो फर्स्ट और सेकंड चूज कर लेते हैं अपन यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन। तो देखा आपने कि रीड करना है आपको पैराग्राफ, तभी आपको करेक्ट आंसर मिलेंगे। थोड़ा ध्यान से आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। टाइम कंज्यूमिंग, तीन घंटे अगर आपको मिल रहे हैं तो तीन घंटे के हिसाब से ही पेपर है, ऐसा नहीं है कि आपको जल्दी हो जाएगा, टाइम लगेगा आपको, ठीक है। निम्नलिखित में से सही कथन की पहचान करनी है हम लोगों को कि लोकदल और उसकी सहयोगी पार्टियों के स्पष्ट मिला, लोकदल, लोकदल को अकेले दो तिहाई बहुमत प्राप्त हुआ। तो इसका देखो डी है, अभी हमने रीड आउट किया था, सारे के सारे ऑप्शन उससे मैच करो तो डी हमारा यहाँ पर करेक्ट है, ठीक है। इंग्लिश में भी उसी तरीके का दे रखा है, देखो इंग्लिश में भी आप पढ़ के वही लगाएंगे टिक, ठीक है, बार बार आपने वो नहीं लगाएंगे, टाइम वेस्ट होता है इससे। आगे आगे कर रहे हैं, आगे, हाँ तो thirty nine thirty nine question पे आ गए, थर्टी नाइन क्वेश्चन पे आ गए, ऑलमोस्ट खत्म होने वाला है। थर्टी नाइन क्वेश्चन में पूछा गया है ये भी पैराग्राफ वाला ही क्वेश्चन है, इसमें पूछा गया है कि ये पहला क्वेश्चन आ गया है कि जो हिटलर था वो सबसे ज़्यादा किसको मानता था। देखो which of the following race was considered to be superior, किसको ज़्यादा वो महत्व देते थे, तो ए आर्यंस को, ठीक है, आर्यंस को जो हिटलर है बहुत ज़्यादा सम्मान देता था। Who gave the theory of evolution the natural selection, तो आपको यहाँ पर देखने को मिला चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन पहले पैराग्राफ की पहली लाइन में दे रखा है, ठीक है। आपका according to the Hitler who was the main enemy, मतलब सबसे ज़्यादा एनिमी मानते थे जूइस को, ठीक है, यहूदियों को अपना दुश्मन मानते थे। Charles Darwin was a natural scientist, ठीक है ना, साइंटिस्ट थे ये एक। अब क्या है, Herbert Spencer give the idea of theory of relativity, theory of fittest, यानी फिटेस्ट के बारे में उन्होंने बताया था, ठीक है, तो ऑप्शन सी इज करेक्ट। अब क्वेश्चन नंबर फोर्टी पे आ चुके हैं। अब मैप वर्क पूछ रहा है भैया, मैप देखो इसमें ना यहाँ पे देखो दो चीज़ें दे रखी हैं। देखो ये तो हमें पता है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यहाँ पे छोटा सा इटली है, ये फ्रांस का ही पड़ोसी इटली है, ठीक है। तो अब देखते हैं क्या पूछ रहा है ये क्वेश्चन भी पढ़ लेते हैं। The country which was the part of allied power, यानी वर्ल्ड वॉर सेकंड में अलाइड पावर कौन था भाई? तो बहुत ही आसान क्वेश्चन पूछ लिया आप लोगों से, ये तो यूएसएस है, क्या है यूएस, ठीक है, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका है भाई, यूएस है। और यहाँ पे बचा हुआ इटली भर दोगे, इसमें आप यूएस भरोगे, इसमें आप इटली भर दोगे, डेट्स करेक्ट, ठीक है। ये था आपका फोर्टीथ क्वेश्चन था ये हमारा। अपन आ जाते हैं अब इसके second forty point fourteen point two आई क्वेश्चन है कि भारत के दिए गए राजनीतिक मानचित्र पर इनको समझाना है। मानचित्र दे रखा है, उन पर आपको बताना है कि कोंकण, कोंकणी मैदान कहाँ पर है, मालवा प्लेट्यू कहाँ पर है, इनमें से तो कोई तीन बता देने, तो मैं यहाँ पे ही बता देता हूँ आपको। ये रहा आपका मैप, तो देखो, तो ये आ, पहला कौन सा पूछा गया आपका, मालवा, मालवा का क्षेत्र ये रहा आपका, मालवा का क्षेत्र, ठीक है, मालवा का क्षेत्र ये है, यहाँ पे लिख भी देता हूँ मालवा, ठीक है। अब दूसरा पूछा जा रहा है आपसे कि ये कोंकण प्लेन्स, कोंकण प्लेन्स, तो कोंकण प्लेन्स आपके ये रहे, कहाँ जा रहा है भाई, ये रहा कोंकण प्लेन्स, यहाँ पे आपके कोंकण प्लेन्स आते हैं, कोंकण प्लेन्स, ठीक है। और दूसरा आपका पूछा कोई सा भी एक बता देना है, ठीक है, मालाबार हो गया, मालवा प्लेट्यू हो गया, मालाबार, ठीक है। पहला हमारा मालवा था, ये मालाबार प्लेट्यू ये रीजन है बीच में आपका, ये वाला रीजन, ठीक है, ये वाला रीजन, ठीक है। पहला क्या बताया था मैंने, पहला आपको, पहला मैंने बताया था आपको मालवा, ठीक है, मालवा बताया था आपको, फिर आपको मैंने मालाबार बताया, तीन बताने थे और कोंकण बता ही दिया मैंने आपको, सारे के सारे मैंने आपको यहाँ पे टिक करवा दिए, ठीक है। तो थोड़ा ध्यान से पढ़ लो इन क्वेश्चंस को, बाकी का कोई भी डाउट होगा तो मैं दोबारा आपको बता दूंगा, ठीक है। Thank you very much to all of you to watching. कोई डाउट बनता है तो कमेंट सेक्शन में बता दो, फटाफट से इसको डिस्कस कर लेंगे जो क्वेश्चंस में आपके डाउट होंगे उनको। बाकी मैं साइंस का एक बार लेके आऊँगा आपका, एक और SAMPLE PAPER साइंस का नाइन्थ का डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। Thank you.